कई बार विलंब से समर्पण करने के बावजूद पहले भी 45 दिनों का इमरजेंसी पैरोल दिया गया था, किंतु अब इमरजेंसी पैरोल पर छुट्टी देने का आवेदन ठुकराए जाने पर इसे चुनौती देते हुए कैदी सुरेश भोयर ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की, जिस पर सुनवाई के बाद न्यायाधीश वी एम देशपांडे और न्यायाधीश अमित बोरकर ने इमरजेंसी कोरोना पैरोल पर कितने कैदियों को अब तक छुट्टी दी गई, कितने कैदियों के आवेदन ठुकराए गए, इस संदर्भ में विस्तृत हलफनामा दायर करने के आदेश सेंट्रल जेल के अधीक्षक को दिए।
सुनवाई के दौरान जेल अधीक्षक द्वारा लिए गए फैसले को उचित करार देने का सरकारी पक्ष की ओर से प्रयास किया गया, लेकिन मामले की गंभीरता को देखते हुए अदालत ने कहा कि याचिकाकर्ता की वकील बार एसोसिएशन की नई सदस्य है, यहां तक कि इस व्यवसाय में नई दिखाई दे रही है, अतः यह उचित होगा कि कोई वरिष्ठ वकील इस संदर्भ में मदद करे। हाईकोर्ट ने अदालत में उपस्थित अधिवक्ता फिरदौस मिर्जा को अदालत मित्र बनाने की पेशकश की। इसे अधिवक्ता मिर्जा ने स्वीकृत किया। सुनवाई के दौरान सरकारी पक्ष की ओर से जिन्हें इमरजेंसी पैरोल दिया गया और जिनके इमरजेंसी पैरोल ठुकराए गए, ऐसे सभी मामलों पर सरकार के रुख को उचित दिखाने की कई दलीलें दी गई, किंतु अदालत ने सरकारी दलीलों से असंतुष्टि जताई। दोनों पक्षों की दलीलों को सुनने के बाद अदालत ने विशेष रूप से इमरजेंसी कोरोना पैरोल की नीति लागू करने के बाद नए नियमों के अंतर्गत नियम उन्नीस एक सी के अनुसार विस्तृत जानकारी उपलब्ध कराने के आदेश दिए। हलफनामा में जिन्हें इमरजेंसी पैरोल दिया गया, ऐसे कितने कैदियों ने कितनी बार देरी से समर्पण किया, साथ ही पुलिस के माध्यम से ऐसे कितने कैदियों को वापस लाया गया और कितने कैदियों के इमरजेंसी पैरोल ठुकराए गए, इसकी जानकारी हलफनामा में देने के आदेश जेल अधीक्षक को दिए।